Hello friends, आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel online study zone में बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस video में आप सभी लोगों को batane wala हूं NclExams 2019 हुआ है उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होने वाला है उसमें आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, तो इसी चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा। और आपको पता है कि अलग-अलग पोस्ट है तो उनके लिए भी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, तो सारी चीज़ मैं आपको इस video में कवर करने वाला हूं। सो आप is video को पूरा एंड तक बिना कहीं स्किप किए हुए अच्छे से देखिए, क्योंकि आपको ये सभी चीज़ें समझना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप 98 अच्छे मार्क्स ला देते हैं या फिर 80 मार्क्स ला देते हैं, लेकिन अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम हो जाएगी तो वहाँ पर कोई मायने नहीं रखता है, वहाँ पर आप Disqualify कर दिए जाओगे और अपने नौकरी से हाथ धो बैठोगे। तो इसलिए आप is video को पूरा एंड तक देखिए। और आपको पता होगा कि यहाँ पर कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा हो चुका है, क्योंकि बहुत ही सीट कम है और लोगों ने बहुत ही ज़्यादा एप्लीकेशन किया हुआ है। सो आप is video को पूरा अच्छे से समझिए और कोई भी गलती ना करें, वरना आप नौकरी से हाथ धो बैठेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आपको किन किन की डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो बढ़ते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स की तरफ। सो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं अपने Required डॉक्यूमेंट्स पे कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरत पड़ने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको अपने टेंथ का जो मार्कशीट होगा वो ज़रूरत पड़ने वाला है और आपका सर्टिफिकेट भी वहाँ पर मांगा जाएगा। तो इन दो चीज़ों को आप अच्छे से अपने पास अच्छे से रख लीजिए। ठीक है, अब आती है डोमिसाइल सर्टिफिकेट। ठीक है, यानी कि आवास जो प्रमाण पत्र होता है वो आपको बनाना है अपने। ठीक है, और थर्ड नंबर पे आता है कास्ट सर्टिफिकेट। तो कास्ट सर्टिफिकेट तो सभी लोगों को ज़रूरत होगा, या फिर आप एससी हो या फिर एसटी हो या फिर ओबीसी हो, तो इन तीनों के लिए आप कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लें जितना जल्द हो सके। ठीक है, आपका एक साल पहले का भी हो तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा नया रहेगा तो ज़्यादा ही अच्छा है। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप बनवा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास एक साल अंदर का भी है, ठीक है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन आप खुद से सोचिएगा कि ज़्यादा पुराना ना हो। ठीक है, अब देखिए बात करते हैं सेल्फ फ़ोटो। तो सेल्फ फ़ोटो कहने का मतलब कि मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा ये कि जो आप फ़ोटो आपने एप्लीकेशन वह भरते वक्त, वहाँ पर अप्लाई करते वक्त जो फ़ोटो आपने दिया था वही फ़ोटो आप फिर से ले जाइएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोशिश कीजिएगा कि आपके पास एक भी फ़ोटो हो तो आप उसका प्रिंट, यानी कि जो फ़ोटोकॉपी होता है, फ़ोटो बनता है, वहाँ से आप बनवा सकते हैं। ठीक है, कोशिश यही कीजिएगा, वरना अगर आपके पास नहीं है तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, कोई दिक्कत नहीं है। आप पाँच से छः फ़ोटो तो ज़रूर लेके जाइएगा। ठीक है, फाइव से सिक्स फ़ोटो आप अपने पास ज़रूर लेकर जाइएगा। अगर आपके पास वो पुराना वाला फ़ोटो हो तो वो ही आप अच्छे से उसको लेके जाइए। ठीक है, और फाइव नंबर आता है आधार कार्ड, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको कहूँगा दोस्तों, सभी के लिए ये बहुत ही अनिवार्य है, आप ज़रूर आधार कार्ड ले जाइएगा। देखिए आप सोचिएगा कि आधार कार्ड नहीं है, पैन कार्ड से चलेगा, तो शायद आपको दिक्कत हो सकती है। मैं आपको यह रिकमेंड करूँगा कि आधार कार्ड आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी एक के लिए, सभी लोगों के लिए आधार कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सिक्स जो पॉइंट आती है ट्वेल्थ मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने पोस्ट जो ड्रिल ऑपरेटर के लिए जो फॉर्म अप्लाई किया था, तो उन लोगों के लिए ट्वेल्थ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट मांगा जा सकता है। तो आई होप कि आपको ये अच्छे से रखना होगा, ठीक है। ये थी ड्रिल ऑपरेटर के लिए, तो इतना पोस्ट जो ड्रिल ऑपरेटर के लिए अप्लाई किए थे उनके लिए ये सभी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तो हो गई बात ड्रिल ऑपरेटर के लिए। और एक चीज़ और दोस्तों, ड्रिल ऑपरेटर के लिए अगर आपने कट ऑफ वाली वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जो वहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं कि ड्रिल ऑपरेटर का कट ऑफ क्या जा सकता है, क्या जा सकता है। तो फ्रेंड्स, मैंने ड्रिल ऑपरेटर का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ था वो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो ये थी हमारी ड्रिल ऑपरेटर की। अब बात करते हैं कि इससे आगे आके आपके Documents में क्या लग सकते हैं जो अगर आप अदर पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सेवन नंबर बताता हूँ। देखिए, अगर आपने अदर पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो आप यहाँ पर एच एम वी लाइसेंस जो होगा आपका ओरिजिनल, वो आप ज़रूर ले जाइएगा, ठीक है। एट नंबर की अगर बात करें तो आई टी आई सर्टिफिकेट भी आपको चाहिए। अगर आपने किसी भी ट्रेड से किया हो, जैसे कि डीजल मैकेनिकल, मोटर मैकेनिकल और या फिर फिटर से, या फिर कोई भी आपने अगर पोस्ट जो अपना ट्रेड है वो अगर आपने किया है तो आप आईटीआई सर्टिफिकेट अपना ज़रूर ले जाओ। ध्यान रखिए कि ये सभी चीज़ आपको ओरिजिनल ले जाना है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लास्ट में डिस्कस करूंगा। और एक्समैन सर्विस वाले अपना नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी अवश्य बनवा ले, या वहाँ से आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। और दसवां चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको कहूँगा कि अपना जो आपने एग्ज़ाम दिया था उसका एडमिट कार्ड भी आप अपने साथ ज़रूर ले जाइएगा, ठीक है। कि यहाँ की कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है अगर आप इतने साथ, अगर आपने अपने साथ इतने सारे Documents को ले जाते हैं तो। देखिए फ्रेंड्स, मैं यही आपको बहु लोग बोलूँगा कि आप अपने साथ कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट्स ना छोड़ें, जैसे कि आप सोचते होंगे कि ये Documents काम नहीं आने वाली है, तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना सोचें कि वहाँ पर कुछ भी अगर आपसे मांग दिया जाए तो आप ऐसा ना हो कि आपने नहीं लाया है, आप घर पे छोड़ आए हो, तो वहाँ पर आपको मौका नहीं मिलने वाली है, ये आप ध्यान में रखिएगा। तो आप अपने साथ पूरी कोशिश कीजिएगा कि सारे Documents को ले जाइएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जितने भी मैंने आपको डॉक्यूमेंट ऊपर में बताए, यानी कि दस डॉक्यूमेंट सभी सब सभी के सभी मैंने आपको ऊपर में बताया, तो सभी के सभी आपको टू फोटोस्टेट करा कर ले जाना है, यानी कि सभी Documents के टू फोटोस्टेट। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि ट्वेल्थ मैंने मार्कशीट बताया, तो ट्वेल्थ का मार्कशीट तो ये आपका ओरिजिनल आपको ले जाना ही है, ये तो नेसेसरी है, लेकिन इसके साथ आपको दो और प्रिंट आउट करा कर ले जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ओरिजिनल जो होता है चेक करने के लिए होता है, और जो आपका ये डॉक जो फोटोस्टेट होता है उसको रख लिया जाता है। तो आप अच्छे से सभी चीज़ों को प्रिपरेशन करके ले जाइएगा और अपना फ़ोटो स्टेट जो मैंने बताया कि ये दो फ़ोटो स्टेट सभी Documents को कराकर ही ले जाइएगा। और ड्रिल ऑपरेटर के लिए तो मैंने कट ऑफ के बारे में बता ही दिया था, और ड्रैगलाइन ऑपरेटर के भी मैंने कट ऑफ बना दी थी, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से भी उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करूँगा कि आपको सारी चीज़ें जो जितने भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन थे आपके मन में, सारी की सारी मैंने कवर करा दी होगी। और कोई भी अगर आपको अभी भी डाउट लगता है तो आप हमें कमेंट पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करके सारी क्वेश्चंस का रिप्लाई कर दूंगा। तो आई होप कि आपको सब चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.